पॉड़े जुले में एक बार फिर से एक सरकारी शिक्षक के नशे में धुत होकर स्कूल में पहुँचने का मामला सामनी आया है बता दे कि शिक्षक का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल होने के बाद अब शिक्षा विभाग भी इस घटना से काफी शर्मसार हो रहा है कि बिया के माद्धम से ये बास संग्यान में आया है मैंने जांच की और बीरो खाल की खंड सिक्षा देकारी वर्षा भारद्वास से मैंने इसकी आख्या ली कल्पिंद सींग राना ब्यायाम के सहाय कध्यापक है एंटी ग्रेट में गवर्मेंट हाई स्कूल भोट पाला मल्ला बीरो खाल में ये केवल अभी शराप के नसे में नहीं मिले हैं इनकी पुरानी हिस्ट्री भी रही है इस पर जांच कराई गई है और 24 मार्च 2023 को एक ब्रहत जांच करके मंदली अपर निदेशक महोदय के समक्ष प्रस्तुत की जा चुकी है इसके विरुद सक्थ कारवाई कराने के लिए पीटी टीचर के साया घध्यापक कलपेंद्र राणा नशे में इसकदर चूर हैं कि उन्हें अपनी हरकतों पर शर्म भी नहीं आ रही शराब के नशे में चूर हुआ ये शिक्षक पीटी का शिक्षक है लेकिन पीटी का शिक्षक फिट होने के वज़ाए शराब के नशे में चूर होकर ही स्कूल में पहुच रहा है और स्कूल पहुँचने पर स्कूल ओफस में स्टाफ के साथ भी अभधरता पेश करता हुआ नजर आ रहा है इस मामले को देखकर अब मुख्य शिक्षा अधिकारी ने कहा है कि शराबी शिक्षक के खिलाफ पहले भी जाच करवाई जा चुकी है और दो बार शिक्षक को इसी कारण निलंबित भी गया गया लेकिन एक बार फ़र से शिक्षक शराब के नशे में चूर होकर स्कूल पहुँचा है जिसके बाद उजद खर्ण शिक्षा अधिकारी को जाच सौपी गई है और अब इस शिक्षक के खिलाफ फोस कारवाई की जाएगी ब्यूर रिपॉर्ट राइश शुमारी